Hello and welcome back to the fourth episode of this podcast और आज हम लोग कुछ ऐसी बात करने वाले हैं जो कि शायद थोड़ी सी एडवांस लेवल हो यानी कि जो बेसिकली जिन लोगों ने स्टॉक मार्केट में अभी इन्वेस्टमेंट करना शुरू किया है या सोचा है, शायद उनको क्लैरिटी ना आए but I would highly recommend to them कि वो भी ये बात सुने। इससे बहुत बेहतरी होगी इन द सेंस कि आपको दो सेपरेट बिजनेस मॉडल्स को समझने में आसानी हो जाएगी और आपको ये समझ में आ जाएगा किस बिज़नेस मॉडल से क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए और किस बिज़नेस मॉडल से क्या एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। सो, आज का जो टॉपिक है वो ये टॉपिक है ये देखना कि कौन से आ, मेरे हिसाब से सिर्फ दो तरीके हैं जिसमें कंपनीज पैसे बनाती हैं। चाहे वो कंपनीज पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, यूएस में हो, कनाडा में हो, दुनिया की किसी भी मार्केट में ये बिजनेसेस हों, ये कंपनीज हों, लिस्टेड हों, अनलिस्टेड हों, दो ही तरीके हैं इनके पास पैसे कमाने के, ठीक है। और उन दोनों तरीकों में से, और दोनों बहुत फ़र्क हैं, कुछ कुछ जगहों पे अलाइन हो जाती हैं चीज़ें, लेकिन अक्सर और बेशतर ये दोनों डिफरेंट तरीके होते हैं, दोनों डिफरेंट बिजनेस मॉडल्स होते हैं और इनसे पैसे बनते हैं। अगर ये समझ में आ गया ना तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि अगर पाकिस्तान में लिक्विड लेट्स से सौ स्टॉक्स हैं तो कौन सी कंपनी कहाँ लाई करती है। और ये बहुत डिटेल्ड आपको अंडरस्टैंडिंग दे देगी कि जैसे आप एक ग्रोथ कंपनी से डिविडेंड मांगना ऐसा ही है जैसे एक बंदा आपसे उधार मांगने आया और आपने सामने उससे उधार मांग लिया, मतलब हो ही नहीं सकता ना ये बात। लेकिन अगर आप अगर आप एक ग्रोथ कंपनी से डिविडेंड की उम्मीद करने लग गए और आपने फिर कहा कि यार ये तो डिविडेंड देती नहीं है, मैं तो गलती में फंस गया हूँ, ये आपने लिया ही गलत था, ये रीज़न ही गलत था चीज़ का। तो लेट्स स्टार्ट ऑफ. मेरे हिसाब से पूरी दुनिया में कंपनीज़ को पैसे बनाने के दो ही तरीके हैं। मैं एग्जांपल्स के साथ आपको समझाऊंगा ताकि बहुत ईजी हो जाए आप लोगों के लिए। नंबर वन तरीका is sales growth and the second तरीका इज़ मार्जिन ग्रोथ, ठीक है। अब सेल्स ग्रोथ क्या होती है? सेल्स ग्रोथ बहुत आसान तरीके से मैं बताऊं, जितनी चीज़ें वो बेच रहे थे अगले साल उससे ज़्यादा चीज़ें बेचें और उसके हिसाब से वो नफ़ा कमाएं, ठीक है। और मार्जिन ग्रोथ प्राइमरीली क्या होता है कि वो चीज़ें उतनी ही बेचें या ज़रा सी ऊपर नीचे बेचें लेकिन पैसे बहुत ज़्यादा कमाएं। अब इन दोनों की वैल्यूएशन भी बहुत डिफरेंट होती है, मतलब कि अगर आप कोई कोई एनालिस्ट है या कोई एनालिस्ट की बातें सुनता है तो आपको नज़र आएगा कि यार अब ये जो डीसीएफ वाले मॉडल होते हैं ना, उसमें ग्रोथ और उसका जो इंटरेस्ट रेट है जिस पे वो पैसा यूज़ करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ग्रोथ वाली कंपनी के multiples भी फ़र्क होते हैं और जो मार्जिन वाले मॉडल होते हैं उनके भी बिल्कुल डिफरेंट मॉडल्स होते हैं, वैल्यूएशन बिल्कुल डिफरेंट होती है। अक्सर और बेशतर दुनिया में ये देखा गया है कि ग्रोथ कंपनीज ही कंपनीज होती हैं जिसमें investor प्रेफर करते हैं इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट करना। मतलब specially in the last thirty years so I would say twenty years so, जब से ये टेक बूम आया है और ये सब कुछ हुआ है, तो people have started to realise कि वो कंपनीज जिसके अंदर वॉल्यूम के अंदर ग्रोथ है that are that is much more stable than जिसके अंदर प्राइस का ग्रोथ है, ठीक है। So let's talk about sales growth first और उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर आपको क्या चीज़ें एज एन investor एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। तो ये तो हमने बात कर ली है कि ये वो कंपनीज होती हैं जो कि ग्रोथ पे फोकस करती हैं, यानी आज इस साल अगर 100 यूनिट बेचे तो अगले साल वो लोग 120 यूनिट बेचने की कोशिश करेंगे। और सेल्स ग्रोथ कितनी होगी? ऑफ कोर्स जो पुराना नफ़ा था एवरीथिंग बीइंग कांस्टेंट, जो 100 यूनिट पे कमा रहे थे वो, और जो इंक्रीमेंटल 20 यूनिट बेचा वो इनका नया नफ़ा आ गया। तो this is the kind of growth. अब ये कौन सी कंपनीज होती हैं पाकिस्तान में या दुनिया में? अक्सर और बेशतर ये एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनीज होती हैं। उनको नज़र आता है कि वो माल बेच पा रहे हैं, माल बेचने के बाद अगले साल और माल बनाने की कोशिश करेंगे, उस और, और माल बनाने के लिए नए मशीन लेके आएंगे, रॉ मटेरियल ऐड करेंगे, इन्वेंट्री बिल्डअप करेंगे, but continuously they will keep on growing. Export oriented Pakistan में टेक्सटाइल में आपको ये नज़र आएगा वॉल्यूम्स में, और क-, कुछ कंपनियाँ बहुत अच्छा ग्रो करती हैं उस हिसाब से। और इस, इसके, इस, इसके अलावा अगर हम लोग देखें टेक्सटाइल के अलावा तो, अ, cement sector can be an example. Cement sector Pakistan में देखा जाता है more of a price growth, but दुनिया में ये वो कमोडिटी बिजनेसेस ऐसे होते हैं जो कि वॉल्यूम ग्रोथ पे काम करते हैं। या जैसे नेटफ्लिक्स है फॉर एग्जांपल, ये वॉल्यूम ग्रोथ पे काम करते हैं। या फॉर एग्जांपल नेटफ्लिक्स ने सात या दस डॉलर की एक सब्सक्रिप्शन बेच दी है, अब आप जितना भी देखें महीने के अंदर, जितना भी स्ट्रीम करें, आपने देने सात या आठ दस डॉलर जो भी हैं वही देने आपने, चाहे अमेज़ॉन हो, अमेज़ॉन मैं उसकी प्राइम की बात कर रहा हूँ, वो आपने देने पैसे उतने ही हैं, आप चाहे जितना भी स्ट्रीम करें। सो उनके लिए ग्रोथ क्या होती है? वॉल्यूम बढ़ाना, यानी लोगों को बढ़ाना। फेसबुक के लिए ग्रोथ क्या होगी? जितने ज़्यादा यूज़र्स होंगे उतने ज़्यादा उनके प्लेटफॉर्म की वैल्यू होगी। They again work on the volume. आपने कभी नहीं सुना होगा कि फेसबुक, फेसबुक ने ऐड लगाने के पैसे बढ़ा दिए, कभी आपको नज़र नहीं आएगा। जो सेल्स ग्रोथ वाला बिजनेस है उसकी मैं एक और एग्जांपल दूं, जैसे बैंक्स। अब यूजुअली आपने हमारी वीडियोस में भी कभी नहीं देखा होगा कि हम लोगों ने बैंक्स पे काम किया हो, बाकी वीडियोस पे भी लोग बैंक्स पे नहीं देखते हैं, और जहाँ तक देखते हैं उसका एंगल सिर्फ इतना होता है कि डिविडेंड यील्ड कितनी है और रिटर्न ऑन इक्विटी कितनी है। बट बैंक्स का एसेंशियली मॉडल जो होता है ना, वो वॉल्यूम का मॉडल होता है, बिकॉज उनकी जो, उनकी जो प्राइस है ना जिस पे वो माल बेचते हैं, वो क्या बेचते हैं? वो उधार बेचते हैं। यानी कि जब आपको उधार दिया तो वो उन्होंने आपको एक चीज़ बेची, ठीक है। तो और उधार का प्राइस कौन सेट करता है? गवर्नमेंट प्राइस सेट कर, सेट करती है in terms of interest rate. तो उनका जो वॉल्यूम का मॉडल होता है वो होता है ज़्यादा से ज़्यादा डिपॉजिट्स आना, चाहे एक बंदा ही ज़्यादा पैसे रखा दे या सौ बंदों को हम अगले साल और ऐड कर लें। तो ये सेल्स ग्रोथ वाली कंपनीज होती हैं जिसकी अभी हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे। इस कंपनी के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है इस कंपनी या ऐसे सेक्टर के अंदर कि they keep on reinvesting into the business. अगर कमोडिटी वाला बिजनेस है, जैसे अभी हम लोगों ने टेक्सटाइल की बात की थी या हम लोगों ने भी सॉफ्टवेयर की बात की थी, they will keep, they will have to reinvest their money into the business. और इन कंपनी से आप डिविडेंड बड़ा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अब पाकिस्तान में तो सॉफ्टवेयर की कंपनीज है नहीं सिस्टम्स के अलावा और प्रॉब्ली नेटसोल के अलावा। नेटसोल को भी उस तरह से वो कंपनीज नहीं काम करती हैं जिस तरह सिस्टम काम करता है, लेकिन वहाँ पे भी आपको नज़र आएगा कि उनके मार्जिन्स बेहतर होते हैं, बट दे री इन्वेस्ट। री इन्वेस्ट किस तरह करते हैं? अब उनको टेबल कुर्सियाँ तो ख़रीदनी नहीं है, वो लोगों में री इन्वेस्ट करते हैं। उनका केपेक्स इज़ स्मॉलर, उनका ओपेक्स इज़ बिगर। ओपेक्स मतलब साल की कॉस्ट, मतलब बंदे को एक हज़ार बंदा था, अगले साल ग्रोथ कैसे लेके आए वो लोग? वॉल्यूम के अंदर अपने बंदे को, रॉ मटेरियल्स को ऐड कर दिया, हज़ार के दो हज़ार कर दिए और वॉल्यूमेट्रिक ग्रोथ लेके आए, नए क्लाइंट्स को ढूंढ रहा और this is how they increase volume.
They will not से कि मैं आज आपको अगर सौ डॉलर पर मंथ के हिसाब से सर्विस दे रहा था तो मैं अगले महीने या अगले साल एक सौ बीस डॉलर के हिसाब से मैं आपको सर्विस दूंगा। हो सकता है इन्फ्लेशन की वजह से, क्लाइंट से अग्रीमेंट की वजह से कुछ ना कुछ प्राइस चेंजेस आती हों, बट इनका business model बेस नहीं करता है मार्जिन्स बढ़ाने के चक्कर में। ऐसा नहीं होगा कि वो बोर्ड मीटिंग में बैठ के डिस्कस कर रहे होंगे कि यार पैसे कैसे बढ़ाए जाएं, क्लाइंट्स को कैसे ओवर चार्ज किया जाए। उनकी बोर्ड मीटिंग में अगर डिस्कस होगा तो वो ग्रोथ डिस्कस होगा, और ग्रोथ किस तरह डिस्कस होगा कि यार अगर हमारे पास आज पचास क्लाइंट हैं तो कल को सौ कैसे हो सकते हैं, डेढ़ सौ कैसे हो सकते हैं, और वॉल्यूम आपका उसी हिसाब से ग्रो करेगा। लेकिन इन कंपनी से आप डिविडेंड एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। यार there is a reason ना कि सीमेंट कंपनीज के अंदर डिविडेंड्स नहीं होते हैं, वो डिविडेंड्स बहुत कम होते हैं। एक आध कंपनी है जो फिफ्टी परसेंट पे आउट करती है, I think this is Bestway और फौजी सीमेंट। लेकिन जब वो भी ग्रो करते हैं, जैसे फौजी सीमेंट ने एक एक्विजिशन की और एक नया प्लांट लगाया तो उन्होंने भी अपना डिविडेंड रोक दिया। तो टू ग्रो वॉल्यूम, जिस तरह प्लांट लगाने का क्या मतलब है, वॉल्यूम ग्रो किया ना, कि अगर अगर एक तीन मिलियन टन की कैपेसिटी थी उसको चार कर दिया तो मतलब वॉल्यूम ग्रो किया। वॉल्यूम ग्रो कैसे हुआ, मशीन लेने से हुआ ना। तो जब मशीन लिया तो this is, इसीलिए आपको सीमेंट के अंदर नहीं नजर आते dividends, because they are in in continuous expansion. तो ऐसी कंपनीज जो कि आपको ग्रोथ ऑफर कर रही हो, हो सकता है एक आध साल के लिए ग्रोथ ना हो, लेकिन वो कंपनीज जो ग्रोथ ऑफर कर रही हैं उनमें से आप डिविडेंड एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। गलती कहाँ होती है, जब आप एक ग्रोथ कंपनी से डिविडेंड एक्सपेक्ट करना शुरू कर दें या दोनों को आपस में कंपेयर करना शुरू कर दें। एग्जाम्पल, आप EFERT को कंपेयर करना शुरू कर दें सिस्टम के साथ। आप कहें यार मुझे EFERT लेना चाहिए या मुझे सिस्टम लेना चाहिए। अगर मैं सिस्टम लेता हूं तो डिविडेंड यील्ड दो परसेंट की है, मैं EFERT लेता हूं तो इसकी डिविडेंड यील्ड पंद्रह, सोलह, सत्रह, I don't know the exact number, but more than fourteen fifteen percent होगी। तो अब ये दोनों comparison is absolutely incorrect. EFERT की अर्निंग्स ग्रोथ मार्जिन के ऊपर होगी, जो मैं आपको अगले पॉइंट के अंदर बताऊंगा कि वो क्या होती है, और system is a continuous volume growth. इसी तरह आप EFERT को या FFC को आप इंटरलूप से कंपेयर नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते कि इंटरलूप का डिविडेंड यील्ड तो दो परसेंट है तो मैं वो खरीदूं या EFERT खरीदूं। These are completely different business models. इसका मैं एक और इनहेरिटेंटली आपको एक स्ट्रेंथ बताता हूं। अगर आपकी मार्केट, जिस मार्केट में आप काम करते हैं, वो फुली टैप हो चुकी है, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर पाँच मिलियन टन यूरिया बिकने की जगह है, हम बना भी पौने पाँच, पाँच मिलियन टन सकते हैं, तो अब इन कंपनीज को ग्रो करने की वॉल्यूम में ज़रूरत ही नहीं है। तो वो जो भी कमाएंगे वो कमाएंगे मार्जिन से, और जब वो मार्जिन से कमाएंगे तो उनका किसी ना किसी तरह डिविडेंड बढ़ाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अब उनको और पैसे लगाने नहीं है बिजनेस में, तो वो पैसे अपने जेब में रखने की जगह माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को, मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स को बांट देंगे। सो वंस अगेन, ये जो पहली चीज़ हमने डिस्कस की सेल्स ग्रोथ, इसके अंदर you can not expect more dividends. अगर आपको मिल जाता है तो एक चीज़ को ज़रूर देख लीजिएगा कि क्या ऐसा तो नहीं है कि इनकी ग्रोथ रुकने वाली है। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर कल को इंटरलूप हंड्रेड परसेंट अर्निंग्स पे आउट करना शुरू कर देता है। यानी वो दस रुपये कमाते हैं, दस का दस पे आउट शुरू कर देते हैं, लेकिन हिस्टोरिकली वो थर्टी परसेंट हर ईयर इन्होंने रेवेन्यू ग्रोथ की है। अगर उन्होंने हंड्रेड परसेंट पे आउट कर दिया है तो बी वेरी कॉशियस। इसका कहने का मतलब ये है, ये कंपनी आपको इंडिकेट कर रही है कि आगे वो तीस परसेंट वाली ग्रोथ हमें नहीं नज़र आती। तो तो अगर तीस परसेंट वाली ग्रोथ को ज़्यादा पी मल्टीपल मिलता था, जिस तरह ऑफकोर्स सिस्टम को ज़्यादा पी मल्टीपल मिलता है, इंटरलूप को ज़्यादा पी मल्टीपल मिलता है, जो कोर ग्रोथ कंपनीज हैं उनको ज़्यादा पी मल्टीपल मिलता है, वो शायद ना मिले। यानी कि अगले साल अगर आपको लगता है कि अर्निंग दस रुपये की रहने वाली है और लास्ट तीन सालों का, पिछले तीन सालों का पी मल्टीपल दस है, तो वो सौ रुपये का स्टॉक नहीं होगा, बिकॉज अब वो खुद बता रहे हैं कि हमें एक्सपेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, हमें मशीनें लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसका मतलब हमारी ग्रोथ स्लो हो सकती है। तो उनको फिर दूसरा पी मल्टीपल लगेगा, जैसे EFERT को लगता है, FFC को लगता है, जहाँ पे ग्रोथ ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है। जो भी ग्रोथ उनकी तरफ से आती है वो, वो MARGIN की इंक्रीज होती है या प्राइस की इंक्रीज होती है। So these are the things that you need to know about the growth companies. दूसरा एंगल होता है MARGIN GROWTH। अब मैं यहीं से शुरू करता हूं जहां से मैंने, अ, ख़त्म किया था। ये वो कंपनीज होती हैं जो कोशिश करती हैं या इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग के अंदर, म-, मतलब I am exaggerating but discuss यही होता होगा कि किसी तरह हम लोग अपने MARGINS को इंक्रीज करें, चाहे वो कॉस्ट कटिंग करके हो, चाहे वो प्राइस बढ़ा के हो। यही, यही एक इनहेरिटेंटली बातें होती होंगी कि प्राइस बढ़ने पे जो वॉल्यूम, वॉल्यूम तो बढ़ नहीं रहा है, तो प्राइस बढ़ना, जितना प्राइस बढ़ेगा उतना ज़्यादा प्रॉफिट बनेगा और वो डिविडेंड आपको मिलेगा। लेकिन अगर प्राइस साल में नहीं बढ़ती हैं तो फिर अर्निंग ग्रोथ ज़ीरो होगी। एग्जाम्पल देके मैं समझाता हूँ, जिस तरह हम अभी EFERT की और फर्टिलाइज़र की बात कर रहे थे, यहीं से आगे बढ़ते हैं कि पाँच मिलियन टन की अभी हमने डिस्कस किया कि डिमांड है पूरे पाकिस्तान के अंदर। अगर पाँच मिलियन टन से डिमांड बढ़ जाती है, वो तो हमने बात की बढ़ती ही नहीं है, बढ़ ही नहीं सकती है, पाँच मिलियन टन डिमांड खड़ी है। अब आपने पिछले साल भी पाँच मिलियन टन बेचा, EFERT ने दो मिलियन टन बेचा, FFC ने दो मिलियन टन बेचा, वॉट एवर द केसेस, और उन्होंने अर्निंग कमाई एग्जाम्पल के तौर पे पंद्रह रुपये पर शेयर। एवरीथिंग बीइंग कांस्टेंट, नया यूरिया तो बिका नहीं है, तो वो पंद्रह रुपए की अर्निंग अगले साल पंद्रह ही रहेगी, अनलेस उन्होंने जो यूरिया वो लोग बेचते हैं उसका किसी वजह से प्राइस इंक्रीज कर दिया हो। एक एग्जाम्पल आप ऑयल की ले लें, इन दुनिया के अंदर जितनी ऑयल की डिमांड है मोर और लेस दो चार परसेंट ऊपर नीचे इसी तरह की रहती है। बुरे हालात हो जाते हैं तो दो चार परसेंट घट जाती है डिमांड, अच्छे हालात हो जाते हैं, I am not talking about recession जहाँ पे बहुत लंबा डिक्लाइन आता है, और I am not talking about growth जहाँ पे चाइना सात परसेंट पे ग्रो कर रहा है, इंडिया सात परसेंट पे ग्रो कर रहा है, अमेरिका तीन परसेंट पे ग्रो कर रहा है। I am talking about the normal market, वहाँ दो परसेंट या डिमांड बढ़ती है या दो परसेंट डिमांड घटती है। तो डिमांड इज नॉट समथिंग जो ग्रोथ लेके आएगा। ग्रोथ क्या लेके आएगा? एक मुल्क को आपने सैंक्शन लगा दिया, वहाँ से एकदम से ऑयल प्राइसेस बढ़ गई, तो आपको पैसे बनना शुरू हो गए एग्जिस्टिंग जो माल बनाते थे। सऊदी अरब अभी भी उतना ही तेल बनाएगा, रशिया अभी भी उतना ही तेल निकालेगा और बेचेगा, ईरान अगर सैंक्शन, अगर सैंक्शन नहीं लगाया उस पर, या सऊदी अरब या कोई और कंट्री उतना ही तेल निकाल के बेचेगा, बट पैसे कैसे बनेंगे जब प्राइस चेंज हो जाएगी।
यानी आपने पूरी दुनिया की जितनी भी एड्रेसेबल मार्केट है उसको आपने कवर कर लिया है। अब इंक्रीज सिर्फ और सिर्फ प्राइस से ही आ सकता है। एक और एग्जांपल देके मैं आपको समझाता हूँ। रिफाइनरीज पाकिस्तान में हम लोग देखते हैं, ठीक है। रिफाइनरीज लास्ट दस सालों का आप डेटा उठा के देख लें, पाँच सालों का डेटा उठा के देख लें, एग्जैक्टली उतना ही वॉल्यूम अटक रिफाइनरी भी करता है, दो चार परसेंट ऊपर दो चार परसेंट नीचे, उतना ही वॉल्यूम एनआरएल भी करता है, उतना ही वॉल्यूम और भी अगर कोई रिफाइनरी है तो वो करती हैं। ग्रोथ नहीं है वॉल्यूम्स के अंदर, बिकॉज उन्होंने ग्रोथ क्या सोचा ही नहीं है कि आगे जाके नए प्लांट्स लगाएं वगैरह वगैरह। तो उनको ग्रोथ कैसे मिलती है? जब इंटरनेशनल मार्जिन्स चेंज हो जाते हैं। इसी तरह लॉटकेम उठा के देखें आप, दस साल से लॉटकेम पाँच लाख टन ही बेचता है, बट कभी आपको नजर आता है किसी साल में एक रुपए की अर्निंग होती है, किसी साल तीन रुपए की अर्निंग होती है, और ये जो डिफरेंस है ये मार्जिन्स का है, वॉल्यूम ग्रोथ तो है ही नहीं। इन कंपनीज के अंदर आपको नजर आएगा कि डिविडेंड्स ज़्यादा होते हैं, बिकॉज इन्होंने डिसाइड कर लिया है कि या तो पूरी मार्केट हमने टैप कर ली है, या मैनेजमेंट इतनी डिफेंसिव है कि भाई पाकिस्तान से इतने ही पैसे कमाने हैं, या इस बिजनेस से लेट्स से फेरन ग्रुप है अटक रिफाइनरी वाले, या कोरियंस हैं लॉटकेम वाले, वो डिसाइड करते हैं कि यार पाकिस्तान से हमने इतने ही पैसे कमाने हैं और इस इंडस्ट्री से हमने इतने ही पैसे कमाने हैं, हमने और इस इंडस्ट्री में पैसे नहीं लगाने। तो उनकी जो ग्रोथ आएगी वो सिर्फ और सिर्फ मार्जिन से आएगी, वॉल्यूम से ग्रोथ इनकी नहीं आएगी। वंस अगेन, क्यों वॉल्यूम से ग्रोथ नहीं आएगी? बिकॉज उन्होंने नया इन्वेस्टमेंट ही नहीं किया है। इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपका डिविडेंड रोकेंगे, लेकिन डिविडेंड जब इन्वेस्टमेंट करेंगे नहीं तो आपका डिविडेंड नहीं रोकेंगे। इसीलिए ऐसी कंपनीज के अंदर आपको पे आउट रेशो ज़्यादा नजर आता है। What is pay out ratio? जितना dividend per share divided by earnings. ये जो परसेंटेज होता है कुछ कुछ कंपनीज में आपको सौ सौ परसेंट नजर आता है। जिस तरह पाकिस्तान ऑयल फील्ड आपको सौ परसेंट नजर आता है। दो साल पहले की अर्निंग्स उठा के देखें पचास रुपए की थी, इस साल की अर्निंग उठा के देखें सौ रुपए की हो गई है। क्या आपको लगता है पीओएल ने कोई एक्स्ट्रा तेल बेचना शुरू कर दिया है या बहुत बड़ी कोई एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी करना शुरू कर दी है? No. What they are doing is international oil prices साठ डॉलर से एक सौ बीस डॉलर हो गए या पचास से सौ हो गए, तो जो प्राइस बढ़ा उसका पैसा इन्होंने कमाया और पूरा पूरा अपने शेयर होल्डर्स को दे दिया, बिकॉज आगे उनको पैसे एक्सपेंशन में पैसे रखने की ज़रूरत ही नहीं है। तो इन कंपनी से you should expect more dividends, ठीक है। बट एक और बात वो ये कि यूजुअली ऐसी कंपनीज दुनिया में हो या पाकिस्तान में हो कम पी multiples पे चलती हैं वर्सेस ग्रोथ कंपनीज। अब there is a reason system बीस के पी मल्टीपल पे, चौबीस के पी मल्टीपल पे, अट्ठारह के पी मल्टीपल पे चल रहा है। उसका रीज़न ये है कि लोग इसको डिविडेंड के लिए नहीं खरीद रहे, ग्रोथ के लिए खरीद रहे हैं। They are continuously increasing their business. But जो बंदा पीओएल खरीदेगा वो या तो ऑयल प्राइसेस के चेंज, या तो नहीं, there is just one answer, वो ऑयल प्राइस के चेंज की वजह से खरीद रहा है और इसीलिए उसके अंदर आपको डिविडेंड ज़्यादा मिल रहा है। लेकिन आप मारी पेट्रोलियम का पी मल्टीपल उठा के देखेंगे, जो ग्रोथ कंपनी है वो फ़र्क होगा, और पीओएल का पी मल्टीपल उठा के देखेंगे तो वो फ़र्क होगा। तो वंस अगेन ग्रोथ डिटरमाइन करता है कि आपका पीई मल्टीपल क्या होगा। अब आपके दिमाग में हो सकता है कि ये सवाल हो कि यार ये जो सीमेंट कंपनीज हैं वो आपने पहले उसमें डिस्कस की थी, बट सीमेंट की हम लोग प्राइस इंक्रीज की भी बात करते हैं। ये वो चीज़ थी जो मैंने बहुत शुरू में आपको बताई थी कि कुछ कंपनीज जो है ना वो बीच में अलाइन करती हैं। देखें कभी भी ऐसा नहीं होगा, जैसे पीओएल की example is an extreme, NRL ATL ATRL की example is an extreme, LotChem की एग्जाम्पल इज एन एक्सट्रीम। ये एक्सट्रीम ये है कि ग्रोथ करने की ज़रूरत ही नहीं है, बट यूजुअली ऐसा नहीं होता है। यूजुअली होता यह है कि वो कंपनीज दो दो चार चार पाँच पाँच सात सात percent depending on the country they operate in बढ़ाने की कोशिश करते हैं अपनी ग्रोथ। बट हमें ये देखना है कि उनके मेजर प्राइसेस या मेजर अर्निंग्स आ कहाँ से रही हैं, वो डिटरमाइन कर लेगा इनके लिए इंपॉर्टेंट। जैसे मैं आपको सीमेंट की एग्जांपल देता हूँ, सीमेंट अगर दस परसेंट वॉल्यूम बढ़ता है तो उनकी अर्निंग्स बढ़ेंगी प्रॉबेबली पाँच सात परसेंट दस परसेंट, लेकिन अगर दस परसेंट प्राइस बढ़ती है तो उनकी अर्निंग्स ज़्यादा बढ़ेंगी। क्यों? बिकॉज जो दस परसेंट प्राइस बढ़ी है वो पूरे जितने सीमेंट ये लोग बेचते थे, कोई कंपनी अगर एक मिलियन टन सीमेंट बेचती है तो वो जो दस परसेंट प्राइस बढ़ी है वो पूरे एक मिलियन टन पे अप्लाई हो रही है। लेकिन अगर दस परसेंट वॉल्यूम बढ़ा है, यानी एक मिलियन टन का दस परसेंट इज एक लाख, वो एक लाख जो है वो टेन परसेंट निकलता है, उसका एक सर्टेन MARGIN इनको आके गिरेगा। आप समझ रहे हैं? इसीलिए कुछ कंपनीज कभी इधर भी गिर जाती हैं, कभी उधर भी गिर जाती हैं, but as an investor you need to understand the stock that you are buying कि उसका अगर आप A T R L, N R L, E P C L, LotChem ऐसी चीज़ें देख रहे हैं तो हो सकता है कि आपको डिविडेंड ज़्यादा नज़र आए। देन आपके लिए फॉलो करने वाली चीज़ें होंगी कि उनके मार्जिन्स बढ़ते कैसे हैं, इंटरनेशनल MARGIN से उनका सारा का सारा गेम चलता है। बट अगर आप सिस्टम्स देख रहे हैं, आप इंटरलूप देख रहे हैं या ऐसी ग्रोथ कंपनीज देख रहे हैं तो आपको पीई मल्टीपल तो बेहतर मिलेगा, लेकिन आपका डिविडेंड यील्ड कम होगा। सो, इन दोनों कंपनीज को जब तक आप बिजनेस मॉडल्स को ना समझ जाएं, आप इन दोनों कंपनीज को आपस में कंपेयर नहीं कर सकते। System can not be compared with EFERT, there is no option. अगर कोई आपसे सवाल पूछता है या आप किसी से सवाल पूछते हैं तो दो डिफरेंट चीज़ें हैं, इन दोनों को कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। अब क्योंकि ये हमारी एक कम्युनिटी है तो without giving you financial advice, और जो भी मैं भी कहने वाला हूँ ये फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, this is how I think, ठीक है। तो मैं अगर मुझे चूज़ करना हुआ कि एक डिविडेंड वाली कंपनी या प्राइस ग्रोथ वाली कंपनी वर्सेस एक प्योर ग्रोथ कंपनी अगर मुझे लेनी हो तो what will I choose? Any given day I will choose a growth company over margin वाली कंपनी। ग्रोथ कंपनी ने अगर एक बार अपनी ट्रेजेक्ट्री शो कर दी है कि मैं ग्रो कर रहा हूं, market will accept its P multiple to be higher than an average P multiple. और पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से कंपनीज छोटी हैं उनके लिए मोमेंटम ही बनेगा उस वक्त जब वो वॉल्यूमेट्रिकली ग्रो करेंगी। Value is not a good growth. मैं आज से दस बारह साल पहले जब मैं पहली बार एनालिस्ट बना था तो देर वाज this foreigner जिसको मैं सीमेंट सेक्टर पिच करने की कोशिश कर रहा था, उसने मुझे एक बात समझाई थी कि मैं इसको कह रहा था कि सीमेंट की अर्निंग्स ग्रोथ तीस परसेंट है वगैरह वगैरह। उसने मुझे कहा था एक काम करें, मॉडल में से मुझे ये बताएं वॉल्यूम ग्रोथ कितना है और वैल्यू ग्रोथ कितनी है, मतलब वॉल्यूम बढ़ने से अर्निंग कितनी बढ़ रही है और प्राइस बढ़ाने से अर्निंग कितनी बढ़ रही है। एंड एक्चुअली प्राइस बढ़ाने से अर्निंग्स बढ़ रही थी कोई पच्चीस परसेंट, वॉल्यूम ग्रोथ की वजह से अर्निंग्स बढ़ रही थी पाँच percent. And that day he said के पाकिस्तान जैसी कंट्री में अगर जब मैं इतना रिस्क ले रहा हूँ, दूसरे मुल्कों से निकाल के पैसे यहाँ पे लेके आ रहा हूँ, तो I need volume growth because that is more sustainable. अगर एक बार फॉर एग्जांपल, अ, लाख गाड़ियाँ हम बेचते थे, हम तीन लाख गाड़ियों पे पहुंच जाते हैं, द गाड़ी number will fall down to probably ढाई lakh, it will not go back to lakh. तो एक बार जब आप वॉल्यूम अचीव कर लेते हैं उसके बाद that is a very strong growth. अब आप उसको वहां से उसको आगे ले जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक बार जब प्राइस की वजह से ग्रोथ आ रही है तो आपको नहीं पता है कि सीमेंट की बोरी अगर छः सौ रुपये की होती थी, आज हज़ार रुपये की हो गई है, क्या वो वापस छः सौ रुपये की हो सकती है कि नहीं हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। अगर वापस वैसा ही सिनेरियो आ गया, वापस कोयला नीचे आ गया, तो शायद सीमेंट की प्राइसेस वापस नीचे आ जाएं। इसी तरह ऑयल प्राइस की एग्जांपल लें, अगर एक बार किसी वजह से साठ डॉलर का तेल एक सौ बीस डॉलर का हो गया है और वो वापस साठ डॉलर का हो सकता है कि नहीं हो सकता है? सौ फीसद हो सकता है। कौन रोकता है सात डॉ-, साठ डॉलर से वापस नहीं होने के? जैसे पहले हालात थे, अगर वैसे वापस हो गए तो आपकी तो सारी अर्निंग्स डूब गई। और इसी रिस्क की वजह से यूजुअली ये कंपनीज जिनके अंदर वॉल्यूम ग्रोथ कुछ नहीं होता, वैल्यू ग्रोथ सिर्फ और सिर्फ होता है या MARGIN GROWTH होता है या प्राइस इंक्रीज ग्रोथ होता है, वो नीचे PE multiple पे चलते हैं। फॉर द टाइम बीइंग आपको कॉम्पनसेट तो डिविडेंड से कर देते हैं, लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म investing के लिए देखना है, जिस तरह मैं अपने लिए अगर लॉन्ग टर्म investing के लिए देखूंगा तो I would choose growth companies over ये जो MARGIN बेस्ड companies होती हैं। But this is once again, this is completely up to me, my age, I am being young, uh, इसलिए मेरा ये एंगल हो सकता है। If somebody, someone of you is like forty five, fifty, fifty five years old, तो आपके लिए शायद डिविडेंड ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। So whatever you are choosing, कोई सही या गलत आंसर नहीं है। Whatever you are choosing, choose wisely. अगर आप ग्रोथ को सेलेक्ट कर रहे हैं तो उससे डिविडेंड एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो आप अपने साथ गलत कर रहे हैं, आपकी एक्सपेक्टेशंस ही गलत हैं। लेकिन अगर आप डिविडेंड वाली कंपनी को चूज कर रहे हैं और उससे ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, then again your fault. तो डिविडेंड वाली कंपनी या प्राइस ग्रोथ वाली कंपनी से डिविडेंड चूज करें, that's completely fine, like EFERT, FFC, that's perfectly fine. लेकिन सिस्टम से डोंट एक्सपेक्ट कि वो पंद्रह परसेंट की डिविडेंड यील्ड दे देगा, या इंटरलूप से डोंट एक्सपेक्ट कि वो पंद्रह परसेंट की डिविडेंड यील्ड दे देगा, या ऐसी कोई और कंपनी से। रिमेंबर वंस अगेन, अगर वो दे देता है सिस्टम आपको पंद्रह परसेंट की dividend yield, then start to question their growth, because अगर उन्होंने पैसे आपको दे दिए हैं तो ग्रोथ करने के लिए पैसे कहाँ से लाएंगे। So this concludes our topic for today. I hope आपको ये दोनों सेगमेंट समझ में आ गए होंगे। जस्ट टू रिकैप, हमने ये डिस्कस किया कि दो बड़े business models होते क्या हैं। हम अभी companies की बात नहीं कर रहे हैं, हम business models की बात कर रहे हैं कि बिजनेसेस पैसे बनाते कैसे हैं। कुछ का फोकस वॉल्यूम पे होता है, कुछ का फोकस वैल्यू पे होता है। बट एज एन investor हमारे लिए बहुत ज़रूरी है समझना कि दोनों को एग्जैक्टली समझ लें और इन्वेस्टमेंट उस हिसाब से करें। सो, अगर आपको ये PODCAST पसंद आया हो तो do share it with your friends. अगर आप इसको यूट्यूब पे देख रहे हैं और आप सब्सक्राइबर नहीं हैं, do subscribe to it. We are trying कि एक हफ्ते में दो बार ऐसे PODCAST किए जाएं। So if you are liking it, press that like button and share it with your friends. Thank you.